नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। गुजरात के वडोदरा में गुरुवार दोपहर हरनी लेक में जो नाव हादसा हुआ था, अब उसकी परत दर परत कहानी सामने आने लगी है। इसमें 12 बच्चों और 2 टीचर की जान चली गई थी, जबकि नाव में सवार बाकी 11 बच्चे और 2 टीचर को बचा लिया गया था। गुजरात के गृह मंत्री हर्ष सांघवी के मुताबिक हादसे में 12 स्टूडेंट्स और 2 टीचर की जान गई है। पहले 13 बच्चों और 2 टीचर की जान जाने की बात सामने आई थी। वडोदरा पुलिस को घटना का सीसीटीवी फुटेज भी मिल गया है। पुलिस इसी वीडियो के आधार पर जांच में जुटी हुई है। हादसे का शिकार हुए सभी बच्चे वडोदरा के न्यू सनराइज स्कूल के हैं। वे Selfie लेने के लिए नाव में एक तरफ आ गए थे, जिसकी वजह से नाव पलटी है। इनमें से किसी भी बच्चे या टीचर ने लाइफ जैकेट नहीं पहनी थी। इसी वजह से जब नाव पलटी तो सभी पानी में डूबने लगे। तीन वजह सामने निकल करके आ रही है इस दुर्घटना के। एक तो नाव पर क्षमता से ज़्यादा लोग सवार थे। दूसरी बात कि किसी को भी लाइफ जैकेट पहनने के लिए नहीं दिया गया था। सामान्य तौर पे जब बच्चे या सैलानी ऐसी किसी जगह पे नौकायन करते हैं तो लाइफ जैकेट इसलिए दिया जाता है कि वो तैरना नहीं जानते हैं, अनजान हैं, लिहाजा कोई रिस्क ना लिया जाए। तो यहाँ पर दो रिस्क लिया गया, एक तो क्षमता से ज़्यादा लोग नाव में बैठे और दूसरा कि उन्हें लाइफ जैकेट नहीं दिया गया। तीसरी वजह बनी है, सोशल मीडिया के इस दौर में हर चीज़ हम कैमरे में कैद कर लेना चाहते हैं, लिहाजा बच्चे और टीचर भी जब नौकायन करने लगे तो उन्होंने Selfie लेने के लिए कदम उठाया और नाव में एक तरफ ज़्यादा वेट बढ़ गया, जिसकी वजह से बताया जा रहा है कि ये दुर्घटना हुई है। तो तीन कारण है इस नाव दुर्घटना के, जिसमें कि 14 लोगों की जान चली गई है, जिसमें 12 बच्चे शामिल हैं। बहुत ही दर्दनाक हादसा है। इसके लिए जिम्मेदार ठेकेदार और उसके कर्मचारियों में से दो को गिरफ्तार किया गया है। मुख्य ठेकेदार परेश शाह फिलहाल फरार है। दोनों आरोपियों से क्राइम ब्रांच पूछताछ कर रही है। मुख्यमंत्री bhupendra patel ने इस हादसे की जांच के आदेश दे दिए हैं। वडोदरा कलेक्टर को जांच सौंपी गई है। उन्हें 10 दिन में जांच करके डिटेल रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंपने को कहा गया है। वडोदरा के जिला शिक्षा अधिकारी राकेश व्यास की माने तो स्कूल ने घूमने के लिए परमिशन नहीं ली थी, इसकी भी जांच की जाएगी। नाव पर सवार एक बच्चे ने बताया है कि हमारी नाव डूब गई, मैं पाइप पकड़ करके बाहर आया। नाव में 30 बच्चे और 3 मैडम थी, हमें लाइफ जैकेट नहीं मिला था।
वडोदरा पेरेंट्स एसोसिएशन ने हरनी लेक में हुई इस घटना के चलते कल यानी आज शहर के सभी स्कूलों को बंद करने की अपील की है। राज्य सरकार ने परिवार के लोगों को चार लाख और घायलों को पचास हजार रुपए की सहायता देने की घोषणा की है। इसी तरीके से pm modi ने नेशनल रिलीफ फंड से दो लाख रुपए की सहायता और पचास हजार रुपए घायलों को सहायता देने की घोषणा की है। खास बात यह है कि वडोदरा कलेक्टर ए बी गोर कह रहे हैं कि बोट की क्षमता 16 सवारियों की थी और इसमें सवार हुए थे 27। यही दुर्घटना की मुख्य वजह बताई जा रही है। रहिए बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.